नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है competition Community का यह खास initiative fast track revision course में। टारगेट है हमारा CGPSC का आने वाला प्रारंभिक परीक्षा, जिसके मद्देनजर यहाँ पर हम लोग कंप्लीट सिलेबस को रिवाइज कर रहे हैं। किस प्रकार से शेड्यूल चल रहा है एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सुबह आठ बजे यानी कि आज से आप लोगों को इंडियन हिस्ट्री के क्वेश्चंस मिल रहे हैं, जो कि आपको इंडियन ज्योग्राफी का मिल रहा था। शाम को पाँच बजे वही शेड्यूल रहेगा जो पिछले सप्ताह था, यानी कि पाँच बजे आप लोग को नेशनल और इंटरनेशनल current affair के MCQs और रात को आठ बजे आप लोगों को सीजीजीएस के क्वेश्चंस मिल रहे हैं। नेक्स्ट वीक में कुछ और सब्जेक्ट्स को ऐड किया जाएगा, तो FTR के माध्यम से आप अपने सम्पूर्ण सिलेबस को रिवाइज करते रहिएगा। इसके बाद एक महत्वपूर्ण बात और ध्यान रखिएगा, कल रविवार को जो आपका पाँच बजे लाइव सेशन होना था उसमें कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को देना था, लेकिन वो लाइव सेशन नहीं हो पाया था किसी कारणवश से। अब वह लाइव सेशन जो है कल यानी कि मंगलवार को शाम को सात बजे किया जाएगा। तो उस लाइव सेशन में कल शाम को सात बजे आप लोग जरूर आइएगा, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया था ना आप लोगों को, अब समय बहुत कम है और वक्त अब सिर्फ और सिर्फ रिवीजन का है। तो इसी रिवीजन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण बातें आप लोगों के लिए होगी और कुछ नया इनिशिएटिव आप लोगों के लिए लिया जा रहा है और आप लोगों के लिए इसमें बहुत कुछ होगा। तो कल शाम को सात बजे वाला RIVISION SESSION में जरूर आइएगा। हमारी पूरी कोशिश है कि आपकी तैयारी में कहीं भी किसी तरह से कोई छूट ना रह जाए। तो कल शाम को सात बजे वो सारी चीज़ें आपको बताया जाएगा, जो भी नया इनिशिएटिव है या फिर जो भी कुछ नया आप लोगों के लिए किया जा रहा है। तो रिवीजन मस्ट है, इसीलिए कल शाम को सात बजे। और किस तरह से अब आगे की रणनीति होनी चाहिए, लगभग पच्चीस दिन बच गए हैं, तो उस पच्चीस दिन में आप क्या कर सकते हो उस पर भी कल बात करेंगे और आपसे जुड़ी कुछ समस्याओं को भी कल लिया जाएगा। कल लाइव सेशन नहीं हो पाया था उसके लिए सॉरी, लेकिन कल पाँच बजे मंगलवार को सात बजे सॉरी वो लाइव सेशन किया जाएगा, तो आप लोग जरूर आइएगा। आज के इस पाँच बजे वाले सेशन में हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं, कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूशंस के बारे में जानेंगे और इसके अलावा जो टू थाउजेंड नाइनटीन में इन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूशंस के जो इंपॉर्टेंट सबमिट हुए हैं, खासकर जिस ऑर्गेनाइजेशन का भारत मेंबर है उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चंस जो है हर साल परीक्षा में एक न दो क्वेश्चन आता ही है, तो उससे रिलेटेड आज हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन करने वाले हैं। बहुत ध्यान से करिएगा, जितने भी क्वेश्चंस करवाऊंगा उतने कर कर जाइएगा, यहाँ से एक प्रश्न आपसे बनेगा ही, ठीक है। चलिए, तो पहला प्रश्न है, भारत निम्नलिखित में से किसका सदस्य नहीं है? ऑप्शन है आपके सामने आसियान, बिम्स्टेक, एससीओ या फिर जी फोर। बताइए भारत इसमें से कौन से ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा नहीं है? एक है आपके सामने आसियान, दूसरा है आपके सामने बिम्स्टेक, तीसरा है आपके सामने एससीओ यानी कि शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, और चौथा है आपके सामने जी फोर। तो भारत अगर हम देखें कि कौन से ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा नहीं है तो वो होगा आपका ऑप्शन ए, आसियान का भारत हिस्सा नहीं है। चारों ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम लोग देखते हैं कि ये चारों ऑर्गेनाइजेशन है क्या। तो सबसे पहले प्रश्न का जवाब आप लोगों को समझ आ गया कि प्रश्न का जवाब जो होगा वो होगा ऑप्शन ए। तो आसियान का जो फुल फॉर्म है वो है association of South East Asian nation. इसकी स्थापना 8 अगस्त 1967 को किया गया था। इसका हेडक्वार्टर जो है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है। और इसके अगर हम लोग सदस्य देशों की बात करें तो इसके 10 सदस्य हैं। ये 10 सदस्य कौन से हैं? ब्रुनेई है, कंबोडिया है, इंडोनेशिया है, लाओस है, मलेशिया है, म्यांमार है, फिलीपींस है, सिंगापुर है, थाईलैंड है और वियतनाम है। हालांकि भारत इस ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर नहीं है, लेकिन भारत के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण यह रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। ट्रेड के हिसाब से, सिक्योरिटी के हिसाब से और भी बहुत सारे पॉलिटिकल रीज़न के हिसाब से भी यह ऑर्गेनाइजेशन भारत के लिए बहुत मायने रखता है। इसीलिए आसियान हमेशा न्यूज़ में भी रहता है भारत में, तो इसलिए याद रखिएगा आसियान का भारत मेंबर नहीं है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन है। तो यहाँ से भी आसियान से रिलेटेड कई साल प्रश्न, कई बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं। यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन था आपका बिम्स्टेक, बिम्स्टेक से रिलेटेड आगे हम लोग और क्वेश्चन करेंगे, लेकिन यहीं पर मैं आप लोगों को बिम्स्टेक से रिलेटेड कुछ जानकारी दे देता हूँ। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, और इसकी स्थापना किया गया था 6 जून 1997 को। इसका हेडक्वार्टर है बांग्लादेश की राजधानी ढाका में, और इसके टोटल 8 मेंबर हैं। ये 8 मेंबर कौन-कौन से हैं? इंडिया है, भूटान है, नेपाल है, इसके अलावा म्यांमार है, थाईलैंड है और श्रीलंका है। तो इस तरह से बिम्स्टेक के बारे में बेसिक जानकारी आप लोग याद रखिएगा। अगर बिम्स्टेक के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन आपसे पूछा जाता है तो यहाँ आपसे बनना चाहिए। शुरुआत में ही इन चारों ऑर्गेनाइजेशन के मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन बता दे रहा हूँ, आगे इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी करेंगे। इसके बाद एससीओ के बारे में आते हैं। एससीओ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है और बहुत अधिक तक संभावना है कि यहाँ से आपसे प्रश्न पूछा ही जाए। एससीओ का फुल फॉर्म क्या है? शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है चीन के बीजिंग में है। और इसके अगर हम सदस्य देशों की बात करें तो इसके 8 सदस्य हैं। वो कौन-कौन से हैं? चाइना है, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, रसिया है और तजाकिस्तान। ये जो 5 मेंबर है ना, इस 5 मेंबर का नाम आप लोग शुरू में पहले याद रखिएगा। ये 5 मेंबर एससीओ के फाउंडिंग कंट्री हैं, यानी कि जब एससीओ का 1996 में गठन हुआ था तो ये 5 कंट्री के द्वारा ही किया गया था। उसके बाद 2001 में एक और सदस्य को ऐड किया जाता है, वो होता है उज्बेकिस्तान, ठीक है। और 2015 में तो अब कितने हो गए? 5 और प्लस 1 उज्बेकिस्तान 6। और 2015 में 2 देशों को और इसका परमानेंट मेंबरशिप दिया जाता है, एक होता है आपका इंडिया और एक होता है आपका पाकिस्तान।
तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और अभी वर्तमान समय में अब इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी हो गई? आठ। ठीक है, तो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड इतनी सारी चीज़ों को यहाँ पर आप लोगों को ध्यान में रखना है। इसके बाद जो चौथा ऑप्शन था वो जी फोर से रिलेटेड था, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड। आगे हम लोग क्वेश्चन यहाँ पर करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग जी फोर की बात कर लेते हैं। जी फोर एक्चुअल में बनाया गया था, कौन कौन से देश इसमें मेंबर है सबसे पहले वो सुन लीजिए। ब्राजील है, जर्मनी है, इंडिया, जापान है। ये चार देशों का समूह इसलिए गठित किया गया था ताकि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में चारों मिलकर जो है वहाँ पर परमानेंट मेंबरशिप की मांग रख सकें, इसलिए जी फोर का गठन किया गया था। कब? 2005 में। तो बस इतनी सी बात जो है जी फोर से रिलेटेड आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इसके मेंबर कौन-कौन से हैं और इसके गठन के पीछे का उद्देश्य क्या था और इसको गठित कब किया गया था, बस इतनी बात याद रखिएगा। तो चलिए यहाँ पर एससीओ से संबंधित कुछ क्वेश्चंस भी करते हैं। एससीओ से रिलेटेड मैंने सारी बातें बता दी हैं। अब यहाँ पर प्रश्न है आपके लिए, एससीओ शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन किस देश में किया गया? तो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का एनुअल समिट 2019 जो है कौन से देश में आयोजित किया गया है, यहाँ पर आपको बताना है। ऑप्शन है आपके सामने किर्गिस्तान, रूस, चीन, मलेशिया। तो बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो ये होगा आपका प्रश्न का सही जवाब जो है ऑप्शन ए किर्गिस्तान। किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में जो है इस साल एससीओ यानी कि शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन 2019 का सबमिट आयोजित किया गया और यह इसका उन्नीसवां सम्मेलन था, इस बात को ध्यान रखिएगा। और इसमें भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। तो इसका आयोजन भी डेट याद रखिएगा, कभी-कभी परीक्षा में पूछ दिया जाता है। तो इसका आयोजन किया गया एससीओ शिखर सम्मेलन 13 और 14 जून को, कहाँ? किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में। ठीक है, चलिए इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किस वर्ष भारत इंटरपोल महासभा की मेजबानी करेगा? ऑप्शन है 2020, 2021, 2022 या फिर 2024। तो बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो होगा ऑप्शन सी 2022। 2022 नई दिल्ली में भारत जो है इंटरपोल महासभा को होस्ट करने जा रहा है। इंटरपोल की अगर हम लोग बात करें तो इंटरपोल का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, जिसको स्थापित किया गया था 1923 में। और इंटरपोल क्या करता है, जो भी अंतर्राष्ट्रीय क्रिमिनल होते हैं, जैसे कि मान लो कि कोई भारत का अपराधी किसी देश में जाकर छुप जाता है तो इंटरपोल की मदद से उस अपराधी को पकड़ा जाता है, यानी कि देशों के बीच में समन्वय का काम करता है इंटरपोल। और इसका अगर हम लोग मेंबर की बात करें इंटरपोल की, तो वर्तमान समय में इसके 194 जो सदस्य देश हैं उसके मेंबर हैं और इसका हेडक्वार्टर है लियोन फ्रांस में। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। और 2022 में इंटरपोल महासभा का जो मेजबानी करेगा वो भारत द्वारा किया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था ये, तो यहाँ से प्रश्न आपसे बन सकते हैं, ध्यान रखिएगा।
इसके बाद जो अगला प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा के किस सत्र को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संबोधित किया गया? तो बताइए, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का कौन सा सत्र था जिसको 2019 में यानी कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संबोधित किया गया? तो ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का चौदह चौहत्तरवां सत्र था जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो है वो संबोधित किया गया। तो सबसे पहले इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो चौहत्तरवां हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। जैसा कि आप लोगों को पता है, संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी कि United Nation General Assembly, United Nation के छह प्रमुख अंगों में से सबसे प्रमुख अंग जो होता है वो संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली होता है। जितने भी प्रस्ताव यूनाइटेड नेशन के पास होते हैं वो यहीं से किए जाते हैं। इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क शहर में और इसके टोटल सदस्य देश जितने यूनाइटेड नेशन के मेंबर हैं वो महासभा के सदस्य होते ही हैं। तो इसके एक सौ तिरानवे मेंबर हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के। और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 27 सितंबर 2019 को इस सत्र को संबोधित किया गया। तो याद रखिएगा, यूनाइटेड नेशन का चौहत्तरवां सत्र अभी हाल ही में आयोजित किया गया जिसमें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी बातें रखी। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के बारे में बेसिक बातें भी आप लोगों को पता होना चाहिए, यहाँ से भी प्रश्न आपसे बन सकते हैं। इसके बाद चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में जी ट्वेंटी मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन किस देश में किया गया? जी ट्वेंटी की यहाँ पर बात किया जा रहा है, इस पर डिटेल से डिस्कस करते हैं। पहला है भारत, दूसरा है चीन, तीसरा है जापान या फिर चौथा है किर्गिस्तान। देखिए इस प्रश्न को थोड़ा सा सावधानी पूर्वक यहाँ पर सॉल्व कीजिएगा। जी ट्वेंटी के दो तरह की बैठक होती है, एक होता है शिखर सम्मेलन एनुअल समिट और दूसरा होता है मंत्री स्तरीय बैठक बैठक जिसमें कि वित्त मंत्री और जो सेंट्रल बैंक के गवर्नर होते हैं उनकी मीटिंग होती है इस 20 देशों के बीच में। तो यहाँ पर पूछा गया है आपको जी ट्वेंटी का मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया आपका जापान में। तो सबसे पहले तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी। अब हम लोग यहाँ पर शिखर सम्मेलन की भी बात करते हैं और इस मंत्री स्तरीय बैठक की भी बात करते हैं। इस मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन जो है वो 8 और 9 जून को किया गया। ठीक है, डेट याद रखिएगा, कभी-कभी डेट भी पूछ दिया जाता है। और ये जो है जापान का एक प्रमुख शहर है फुकुओका, वहाँ पर इसका आयोजन किया गया। अगर हम लोग शिखर सम्मेलन की बात करें तो यह शिखर सम्मेलन भी जापान में ही आयोजित किया गया। यह जापान का एक प्रमुख शहर है ओसाका, वहाँ पर शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया और इस शिखर सम्मेलन में भारत की तरफ से हिस्सा लिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और इसका आयोजन जो है 28 और 29 जून को किया गया।
मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ हुआ? जापान के फुकुओका में हुआ। और कब से कब तक हुआ? 8 से 9 जून को हुआ। और शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? जापान के ओसाका में हुआ। कब से कब तक हुआ? 28 से 29 जून के बीच हुआ। ठीक है, तो इन सब, सब सारी चीज़ों को याद रखिएगा और जी ट्वेंटी के बारे में भी याद रखिएगा। थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर पढ़ लीजिएगा। बहुत बार मैं जी ट्वेंटी के बारे में बता चुका हूँ, इसलिए इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर वीडियो लंबा हो जाएगा। लेकिन फिर भी आपसे यहाँ पर एक प्रश्न पूछते, पूछ कर जा रहा हूँ, जी ट्वेंटी का गठन कब किया गया था? तो इस प्रश्न का जवाब जो है आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। इसी बहाने आप लोग जी ट्वेंटी की बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है उसको रिकॉल कर लोगे। ठीक है, चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, शंघाई सहयोग संगठन यानी कि शंघाई कॉरपोरेशन, कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में कुल सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 6, 8, 10 या फिर 12। अभी अभी मैंने बताया है, बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका 8 बी, यानी कि सदस्य देशों की संख्या जो है शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में 8 है। 2015 में दो देशों को शामिल किया गया था, कौन-कौन से वो देश थे? भारत और पाकिस्तान। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? भारत, चीन, जापान या फिर सऊदी अरब? तो इस प्रश्न का जो आपका सही जवाब होगा वो होगा सऊदी अरब। सऊदी अरब जो है नवंबर 2020 में सऊदी अरब की राजधानी रियाद में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन आयोजन, आयोजित किया जाएगा। और ये भी है कि अरब देशों में यह पहला देश होगा सऊदी अरब जहां पर जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। तो कौन से देश में किया जाएगा अगला जी ट्वेंटी समिट, ये भी इंपॉर्टेंट होता है, प्रश्न पूछा जाता है। कौन से देश में आयोजित किया गया वो भी पूछा जाता है, तो इस बात को भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। इसके बाद जी ट्वेंटी से रिलेटेड ही एक और क्वेश्चन है, यहाँ पर इसका भी जवाब आप लोग दे दीजिए। किस वर्ष भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन प्रस्तावित है? 2020 में, 2021 में, 2022 में या फिर 2023 में? ये भी मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, कौन से वर्ष में भारत जो है जी ट्वेंटी के शिखर सम्मेलन को होस्ट करने वाला है और यह पहली बार मौका होगा कि भारत इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन को सबमिट को होस्ट करने जा रहा है। तो ये आपका होगा 2022 नई दिल्ली में आपका जी ट्वेंटी का सबमिट जो है वो भारत में होगा। इस बात को ध्यान में रखिएगा, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, बहुत अधिक तक चांसेस हैं। चलिए इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश ब्रिक्स समूह का सदस्य नहीं है? ब्रिक्स, यहाँ से भी प्रश्न हर बार पूछे जाते हैं और ब्रिक्स सबमिट 2019 को भी आप लोगों को ध्यान में रखना है, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं और ब्रिक्स के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन भी आप लोगों को पता होना चाहिए, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो ऑप्शन है आपके सामने भारत, चीन, फ्रांस या फिर ब्राजील। तो इस प्रश्न का सही जवाब बताइए कि ब्रिक्स का सबमिट कौन, ब्रिक्स का सदस्य कौन नहीं है। तो प्रश्न का बहुत सिंपल जवाब है आपका सी, फ्रांस।
इसका सदस्य नहीं है। देखिए ब्रिक्स में ही इसके कंट्रीज हैं ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका को ऐड किया गया था 2010 में, उससे पहले ब्रिक हुआ करता था। पहला ब्रिक का सबमिट हुआ आपका 2006 में। तो इस तरह से कुछ कुछ बातों को यहाँ पर आप लोगों को ध्यान में रखना है ब्रिक्स से संबंधित भी। चलिए अब यहाँ पर बात ब्रिक्स से संबंधित ही हो रहा है तो ब्रिक्स के इस साल का शिखर सम्मेलन यानी कि 2019 के शिखर सम्मेलन की भी बात कर लेते हैं। इस साल 2019 में जो ब्रिक्स का शिखर सम्मेलन हुआ वो ग्यारहवां सम्मेलन था। आयोजन कहाँ किया गया? ब्राजील। ब्राजील की राजधानी है ब्राजीलिया, वहाँ इसका आयोजन किया गया। कब से कब तक किया गया? तेरह से चौदह, तेरह से चौदह नवंबर नवंबर के बीच इसका जो है आयोजन किया गया। थीम भी था इस ब्रिक्स समिट का, तो उस थीम का भी नाम याद रखिएगा, economic growth for an innovative future, ये इसका थीम था। और ब्रिक्स से संबंधित यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ के जा रहा हूँ। जो हम लोग गणतंत्र दिवस 2020, 26 जनवरी 2020 को मनाने वाले हैं, ये ब्रिक्स सदस्य देशों का ही एक सदस्य देश जो है मुख्य अतिथि के रूप में आने वाले हैं भारत। तो इस ब्रिक्स देश के कौन से राष्ट्रपति हैं जो भारत में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि के रूप में होंगे? उस देश का नाम बताइएगा और उस देश के राष्ट्रपति का भी नाम बताइएगा, क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा में यहाँ से प्रश्न बन सकता है। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो जो हमारा अगला प्रश्न है वो है, हाल ही में चर्चा में रहा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आ, कुलभूषण जाधव के मामले मामला जब आया था, हाल फिलहाल में जब उठा था, तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है बहुत न्यूज़ में रहा था। तो इसीलिए यहाँ पर आपको इसका मुख्यालय बताना है, न्यूयॉर्क, पेरिस, बर्लिन या फिर द हेग। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है नीदरलैंड के द हेग में स्थित है और द हेग को जो है द पीस सिटी के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि शांतिपूर्ण शहर के नाम से भी जाना जाता है। और अगर हम आईसीजे यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करें तो इसके टोटल मेंबर्स जो हैं वो आपके 193 है। हेडक्वार्टर मैंने बता ही दिया कि द हेग में स्थित है और इसको स्थापित किया गया था 1946 में। तो इन सब कुछ कुछ बातों को ध्यान में रखिएगा। और ये संयुक्त राष्ट्र के जो छः प्रमुख अंग हैं उस छः प्रमुख में एक जो आपका है वो आईसीजे यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी आता है। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट प्रश्न और आप लोगों के लिए बनता है, जी सेवन जी सेवन शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन किस देश में किया गया? जी सेवन शिखर सम्मेलन भी इस साल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इस जी सेवन शिखर सम्मेलन में हालांकि भारत मेंबर नहीं है, लेकिन फिर भी फ्रांस के एक विशेष आमंत्रण पर भारत के प्रधानमंत्री ने इस जी सेवन शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया। तो सबसे पहले समझ लीजिए कि इसका आयोजन जो है आपका इस साल फ्रांस में किया गया।
ठीक, तो सबसे पहले इसका आंसर आप लोगों को पता होना चाहिए, फ्रांस में किया गया, कब से कब तक किया गया, 24 से 26 अगस्त के बीच किया गया, इस बात को ध्यान रखिएगा। और ब्रिक्स की अगर जी सेवन के अगर हम लोग मेंबर्स की बात करें तो इसके मेंबर हैं Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और United States of America. Russia भी इसका मेंबर हुआ करता था, यानी कि यह जो ग्रुप है ग्रुप एट हुआ करता था, लेकिन रसिया को बाहर कर देने के बाद यह ग्रुप सेवन बच गया है। और ग्रुप सेवन की ही देन है ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, यानी कि इन्हीं सदस्यों ने मिलकर ग्रुप ऑफ ट्वेंटी बनाया था। तो इस बात को भी आप लोग यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। और फ्रांस के विशेष आमंत्रण पर इस जी सेवन शिखर सम्मेलन में भारत ने भी हिस्सा लिया, हालांकि जी सेवन सदस्य देशों का हिस्सा भारत नहीं है। तो इस तरह से इन प्रश्नों को आप लोग बहुत ध्यान से कर कर जाइएगा। यहाँ पर जितने भी सबमिट या फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड मैंने क्वेश्चंस करवाए हैं, हर साल बहुत अधिक तक यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप लोग इन प्रश्नों को खासकर बहुत ध्यान से कर कर जाइएगा। तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस को कम से कम मैं रिवाइज कर रहा हूँ, उस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से करके जाइएगा। जो प्रीवियस ईयर्स में जो ट्रेंडिंग रहा है क्वेश्चन पूछे जाने का, वहाँ से बहुत हद तक कोशिश कर रहा हूँ कि सारे क्वेश्चंस और सारे टॉपिक को आप लोगों को कवर करवाया जाए। तो नेशनल Current Affair के इस RIVISION_SESSION में आप लोग बने रहिएगा। इसके अलावा टेलीग्राम पे जो 50 क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट अवेलेबल करवाया जा रहे हैं, उस 50 क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते रहिएगा। टेलीग्राम से अभी तक नहीं जुड़ा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। बहुत लोगों को टेलीग्राम से जुड़ने में प्रॉब्लम हो रही है, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक पर क्लिक किया कीजिए या फिर कमेंट कर दिया कीजिए। उस कमेंट के नीचे मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ पर आप लोग जाकर टेलीग्राम से जुड़ लेना, या डायरेक्ट भी वहाँ सर्च कर सकते हो competition community, उसके बाद आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाओगे। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात और है, जो 2 फरवरी को FTR का मेगा टेस्ट होने वाला है, उससे अगर अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया उस टेस्ट के लिए, तो फटाफट उस टेस्ट का रजिस्ट्रेशन कर ले। 5000 रजिस्ट्रेशन क्रॉस हो चुका है। हज़ारों बच्चों के बीच में उस समय अपनी स्थिति को जांचने का एक बेहतर अवसर बिल्कुल मुफ्त में दिया जा रहा है। तो आप लोग वेबसाइट पर विजिट करके रजिस्ट्रेशन जरूर कर लें उस टेस्ट के लिए। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में आप लोगों के लिए यहाँ पर व्यवस्था दिया गया है। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। और टोटल जितने भी क्वेश्चंस मैंने करवाए, टोटल में से आपने कितना सही किया उसको एक बार आप लोग नीचे कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।